करनाटक के नए मुख्यमंत्री बीएस यदुरप्पा को आज विधान सभा में बहुमत साबित करना है इसे पहले कल रात बीज़पी के सभी विधायकों ने बैठत की जिसमें यदुरप्पा भी मौजूद रहे कुमार स्वामी सरकार गिरने के बाद बीएस यदुरप्पा ने शुक्रबार को सीम पत की शपत ली थी इसी बीच बहुमत साबित करने से पहले करनाटक विधान सभा के अध्यक्ष किया रमेश कुमार ने रविवार को 14 और बागी विधायकों को अयोगी करार दे दिया इसके बाद विधान सभा में विधायकों की संक्या 207 बज गई है यानि यदुरप्पा को बहुमत साबित करने के लिए 104 विधायकों की जरुवत होगी बीजपी के पास खुद के 105 विधायक है साथी उसे एक नुरगली विधायक का भी समर्थन हासिल है इसे बीजपी सरका पर्टी मीटिंग बीजपी का किया है उसमें तीन डिशिशन अम लिया है एक बीजपी का बहुमत साबित करने में पूरा का पूरा साफल आम होंगे क्योंकि 105 MLA's plus another 1 MLA is waiting to support BJP जो सभापती है स्पीकर वो जिस बावना के साथ कार्य करना चाहिए वो नहीं किया है शुरू से भी नहीं किया है और कुल मिलाकर के आलोकतांत्रिक रवस्ताओं का उन्होंने सहरा लिया मेरा मानना है कि सम्विदान के अनुकूल उन्होंने काम नहीं किया है जो न्याय की अपिक्षाती उनसे उन्होंने विवाहार उनके साथ नहीं किया मुझे लगता है कि उच्छे तम न्याया लए या उच्छे न्याया लए में इसकी चुनावती देने वाले पक्का रहेंगे कानून का विरुद्ध डिस्क्वालिफिक्शन किया है हम भी बहुत दरद है स्पीकर जाइसे नहीं करना चाहिए समाजवादी पाथी के नेता आजम खान की लोगसभा स्पीकर पर की गई टिपड़िंग के विरुद्ध में कई जखा लोगों ने प्रदर्शू की आग्रा में भारती जनता युवा मोचा के कई कारिकर्टा एक जुट्ट और आजम खान का पुतला जलाकर उनके विरोध में नारे बाजी भी की जबकि महोबा में भारती जनता पार्टी की महिला मोचा की कारिकर्टाओं ने भी आजम खान के खलाफ मोचा खोल दिया और उनका पुतला लेकर प्रदर्शुन किया बीजेपी नेता संगीत सोम ने भी आजम खान पर सवाल उठाते हुए उनके खलाफ सख्त कारवाई का भी दावा कर दिया आजम खान का विरोध होते देख एसपी नेताओं ने भी आजम खान से माफी मागने के वकालत करनी शुरू कर दी जहां स्त्री को मा का दर्जा दिया जाता है बेटी का दर्जा दिया जाता है तो वहाँ पर माफी अगर वो कह रही है कि मांग लीजे तो इसमें भी कोई वो छोटे नहीं होंगे